Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और मैं आज फिर से candle wax रीडिंग लेकर आई हूँ सबके लिए। और इस रीडिंग का जो टॉपिक है वो ये होने वाला है कि वो किस हद तक आपके लिए जा सकते हैं, आपके लिए वो क्या-क्या कर सकते हैं। आपके पर्सन जो भी हैं जो आपको प्यार करते हैं, आप जिनके साथ रिलेशनशिप में हो, वो आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं, ये हम देखेंगे यहाँ पर रीडिंग में। लेकिन उससे पहले डियर फ्रेंड्स, ये रीडिंग generalreading है, TIMELESS है और जेंडर फ्री है। तो generalreading है तो इसके लिए सभी देखते हैं और सभी जोडियक साइन के लिए है। तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें रेजोनेट ना करें, जो जितना आपसे रेजोनेट करे उतना रखिएगा, बाकी को जाने दीजिए। और जेंडर फ्री रीडिंग है तो मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, सभी के लिए है। और आप जिस भी रिलेशनशिप में हैं, जो भी आपका रिश्ता है, उनमें ये वर्क करेगी रीडिंग। तो शुरू करेंगे रीडिंग को, देखते हैं कि आपके पर्सन आपके लिए किस हद तक जा सकते हैं। पहले हम अपने वाटर को चार्ज करेंगे। Thank you, thank you divine power, thank you God, thank you so much angels, thank you so much universe, thank you सभी असेंडेड मास्टर्स को, thank you सभी एंसेस्टर्स को, thank you सभी स्पिरिट गाइड्स को। प्लीज़ मुझे गाइड करें प्रभु। यहाँ पर जितने भी व्यूअर्स हैं जो हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, उनके पर्सन उनसे प्यार करते हैं, उनके साथ रिलेशनशिप में हैं, तो वो उनके लिए किस हद तक जा सकते हैं, प्लीज़ मुझे बताएँ। Thank you, thank you divine, thank you, help करें यूनिवर्स। डियर फ्रेंड्स, यहाँ पर जो निकल के आ रहे हैं मैसेजेस वो ये है कि आपके पर्सन का जो प्यार है आपके लिए वो बिल्कुल बहुत वाइड है, बहुत विस्तृत है, यूँ कहे कि विशाल है, जैसे अनंत आकाश है, आसमान है अनंत, ऐसे ही वो आपसे प्यार करते हैं। उनका बहुत विस्तृत है और ये चीज़ें वो आपको बता नहीं सकते हैं, शायद उनको अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस करना नहीं आती हैं। उनके लिए आप उनका चाँद हो, सूरज हो, सब हो। लेकिन कभी-कभी ऐसा भी होता है आपके रिलेशनशिप में कि आप दोनों ही थोड़ा-सा बचपना कर देते हो, दोनों ही एक दूसरे से कट से जाते हो, बात नहीं करते या ईगो आगे आ जाता है, आप दोनों आर्ग्यूमेंट भी करते हो।
और आर्ग्यूमेंट में अक्सर वो आपसे सॉरी बोलते हैं और आप भी बोलते हो उनको, क्योंकि दोनों को रिश्ता चलाना है, लेकिन मोस्ट ऑफ वो आपसे सॉरी बोल देते हैं। और अभी जो यहाँ पर निकल के आ रही है डियर फ्रेंड्स, वो ये है कि वो आपको बहुत मिस कर रहे हैं, आपको टच करना चाहते हैं। हो सकता है कि आपकी कोई फ्रेगरेंस, कोई परफ्यूम, कुछ ऐसा, मतलब वो अभी आपके परफ्यूम की खुशबू को, आपकी बॉडी स्मेल को बहुत बहुत मिस कर रहे हैं। यहाँ पर क्यों ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है I don't know. हो सकता है कि आप लोग कुछ ऐसा स्पेशल करके जाते हों जब उनसे मिलने जाते हों और वो खुशबू उनके मन में भरी हुई है, उनके दिलो दिमाग में बसी हुई है। अक्सर ऐसा होता है कि एक आध बार कभी जब वो कहीं गए हों और सेम सेम परफ्यूम की उनको स्मेल लगी हो और उन्होंने आसपास आपको देखने की कोशिश की हो, उनको ये लगा हो कि ये खुशबू तो मेरे पर्सन की है। लेकिन कभी-कभी डियर फ्रेंड्स आपकी बातों से उनका दिल बहुत टूट जाता है, या तो आप दोनों ही एक दूसरे को ऐसे कटाक्ष करते हो, इस तरीके की बातें बोल देते हो कि दोनों को ही पेन होता है, कष्ट होता है। लेकिन गलती आपकी भी नहीं है और गलती उनकी भी नहीं है, जो भी है ये सारा खेल समय का है। कभी उनको वक्त नहीं मिलता आपको अप्रोच करने का, कभी आपको वक्त नहीं मिलता उनका फ़ोन कॉल उठाने का। उनको ये लगता है कि ये लाइफ का जो गेम है, ये ये जो ज़िंदगी है जिसे हम जी रहे हैं, एक जो खेल है, उस खेल में, ज़िंदगी के खेल में आपके बिना बिल्कुल भी आनंद नहीं है, मज़ा नहीं है। आपके बिना वो अधूरा सा फील करते हैं। उनको अपने आप में ऐसी फीलिंग आती है कि जब वो आपके साथ होते हैं तो एक पूरे चंद्रमा की तरह से, जैसा एक फुल मून होता है, वैसी उनकी एनर्जी होती है। लेकिन आपके बिना वो अपने आप को आधा चाँद समझते हैं। आपको बहुत काइंड मानते हैं, लेकिन ये सोचते हैं, ये कहते हैं कि जब आप लड़ती हो तो आपकी काइंडनेस चली जाती है, आप पता नहीं क्यों उनसे इतना आर्ग्यूमेंट करते हो या फाइट करते हो।
और यहाँ पर कुछ व्यूअर्स की ये एनर्जी आ रही है, बहुत ज़्यादा उनकी एनर्जी है कि वो आपसे मिलना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं और गिले शिकवे सारे ख़त्म करके फिर से लाइफ को उसी रूटीन पर लाना चाहते हैं जिस पर पहले थी। आप दोनों जैसे चल रहे थे पास्ट में, मिलना मिलाना होता था, एक दूसरे के साथ मस्ती होती थी, घूमना फिरना। सॉरी डियर फ्रेंड्स, थोड़ा सा गला मेरा ख़राब हो रहा है, हो सकता है कि हमारे व्यूअर्स का गला कुछ ख़राब हो थोड़ा बहुत, या यहाँ पर एक कोई गेम भी ऐसा निकल कर आ रहा है। हो सकता है कि आपने आपके पर्सन के साथ कभी कोई गेम खेला हो, या तो आप कॉलेज टाइम में साथ में रहे हों, आपने वहाँ पर पार्टिसिपेशन किया हो, दोनों साथ में खेले हों, कोई तो ऐसा गेम है जो आप दोनों ने साथ में बैठ के खेला है, एंजॉय किया है टाइम को। वो सारी चीज़ें बहुत मिस कर रहे हैं वो। उनको ये लगता है कि मैं किसी तरीके से उनके पास पहुंच जाऊं, अपनी सारी बातें बता दूं, क्या है, क्यों है दूरियां। <clears throat> और कुछ गिले शिकवे उनको आपसे भी हैं, उनको आपसे भी शिकवे हैं, वो भी वो दूर करना चाहते हैं। उनको ये लगता है कि उनकी रेगिस्तान जैसी लाइफ में आप पानी का एक जरिया हो। आपके आने के बाद वो अपने आप को बहुत चेंज महसूस करते हैं, बहुत चेंज है उनके अंदर। हो सकता है कि बहुत से लोग यहाँ पर ऐसे हों कि उनके पर्सन थोड़ा सा रूडली बिहेव करते हों शुरू में, लेकिन आपके आने के बाद आपकी संगति में रहकर वो काइंड बन रहे हैं और वो आपके लिए रेगिस्तान को पार कर सकते हैं, वो आपके लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। उनको इतना ज़्यादा आपसे लगाव है, <clears throat> इतना ज़्यादा आपसे प्यार है कि आपके प्यार के लिए वो आग के दरिया को पार करने की क्षमता रखते हैं। उनका ये कहना है कि आग के दरिया को पार कर लूँ तेरे लिए, लेकिन जब बात फैमिली की आती है तो पता नहीं क्यों मैं हथियार डाल देता हूँ। लोग मुझसे कहते हैं कि तुम्हारे ऊपर फैमिली का कर्ज है, माँ बाप ने तुम्हें जन्म दिया है, उनका कर्ज है। तो ये चीज़ें वो कह रहे हैं कि मैं तेरे लिए कुछ भी कर दूँ, तुम्हारे लिए कुछ भी कर दूँ, आग से भी खेल सकता हूँ, आग के दरिया को पार कर सकता हूँ, लेकिन कुछ चीज़ों में उनको थोड़ा सा पीछे हटना पड़ता है क्योंकि वो फैमिली वाली बात हो जाती है और समाज में लोग अच्छाई और बुराई का सबक देने लगते हैं उनको, इसलिए वो लॉयल हैं आपके प्रति और लॉयल ही रहेंगे। उनको ये अच्छे तरह से पता है कि इस दुनिया में जिसके साथ सोल का कनेक्शन है, जिसके साथ आत्मा जुड़ी हुई है, उससे अच्छा रिश्ता और कोई हो नहीं सकता। ये रीडिंग जो है कुछ ख़ास लोगों के लिए ही होगी, स्पेसिफिक लोगों के लिए, क्योंकि इतनी अच्छी एनर्जी ऑलमोस्ट निकल कर आती नहीं है, इतनी लॉयल एनर्जी जो आई है आज। वो आपको ही देखते हैं हर जगह अपनी लाइफ में। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम है, कोई मुसीबत है, कुछ ऐसा भी है जो वो घबराते हैं, तो उस जगह पर वो आपको खड़ा देखते हैं अपने साथ और उनमें उस परेशानी से जूझने की हिम्मत आ जाती है। आपको देखकर उनको हिम्मत मिलती है और इसीलिए वो आपके लिए सारी मुसीबतों को पार कर सकते हैं। वो इस हद तक जा सकते हैं कि वो दूसरों से आपको छीन के लाना चाहते हैं, चाहते हैं कि इस समाज से दूर, समाज के जो बंधन हैं, जाति बंधन है, धर्म का बंधन है, उम्र का बंधन है, इन सबसे अलग दूर कहीं किसी जगह पर एकांत में जाके घर बसाएँ और वहाँ रह के अपना बाकी का जीवन गुजारें। ख्वाहिशें बहुत हैं मन में डियर फ्रेंड्स, लेकिन बता नहीं सकते हैं, वक्त की कमी है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी आपके पर्सन की रीडिंग कि वो किस हद तक जा सकते हैं आपके प्यार में, क्या-क्या कर सकते हैं। तो सब कुछ निकल के आया है रीडिंग में। अब मैं कुछ मैसेजेस देख लेती हूँ उनकी ओर से कि वो आपको क्या बोलना चाहते हैं। तो इसके लिए मैं इसको हटा देती हूँ यहाँ से, जिससे कि मैं यहाँ पर मैसेजेस को स्प्रेड कर सकूँ। पहले हम कुछ मैसेजेस यूनिवर्स के निकालेंगे, उसके बाद आपके पर्सन के। Please God, please angels, please universe, बताएँ कि हमारे जो भी व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनको आप क्या मैसेज देना चाहती हो, उनकी लाइफ से रिगार्डिंग आप क्या बोलना चाहती हो उनको, प्लीज़ बताएँ। Thank you, thank you so much, thank you. सबसे पहला मैसेज है डियर फ्रेंड्स, वो है नोटिस द डिवाइन साइन। तो हो सकता है कि आपको अभी यूनिवर्स कुछ मैसेजेस दे रही हो, मतलब यूनिवर्स का जो मैसेज देने का तरीका है वो हर तरीके से दे सकती है। आपके आसपास बटरफ्लाइज आ सकती हैं, आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर कुछ फ्लावर्स देख सकते हो, कुछ और साइन देख सकते हो, मतलब जो साइन आपको लगे कि हाँ ये डिफरेंट है, ये क्यों दिखाया जा रहा है बार बार, या फिर एक ही नंबर, एक ही एंजल नंबर आपको बार बार रिपीट हो रहा है, या कुछ ऐसे सिमिलर नंबर्स हैं जैसे triple one, triple two, ten ten, twelve twelve, ये आपको अगर बार बार दिख रहे हैं तो इसके पीछे कोई ना कोई रीज़न है। इलेवन इलेवन, ये ऐसे नंबर हैं कि यूनिवर्स आपको कुछ ना कुछ साइन दे रही है, कुछ बता रही है। तो अगर आपको ऐसे साइन मिल रहे हों यूनिवर्स की ओर से तो प्लीज़ आप गूगल करिएगा और देखिएगा कि यूनिवर्स आपको क्या मैसेज दे रही है। क्लियर योर माइंड, तो अगर आपके माइंड में बहुत सारी उधेड़बुन चल रही है चीज़ों को लेकर और आप कई बातों को सोच रहे हो, सोच सोच के आप थक जाते हो, तो ये डिवाइन का, यूनिवर्स का मैसेज है कि क्लियर योर माइंड, प्रेजेंट में रहिए, जो कर रहे हैं उस पर फोकस करिए और फ्यूचर के बारे में सोचना छोड़ दीजिए, पास्ट में क्या हुआ उसको लेट गो कीजिए। Choose joy in everything you do, तो आप जो भी काम करें उसमें खुशी तलाशिए। हो सकता है कि आपको कुछ काम बोरिंग लगते हों, आपको लगता हो कि मैं वही डेली वर्क कर कर के ऊब गई हूँ या ऊब गया हूँ, मन नहीं लगता है, तो कुछ इस वे में उस काम को करिए जिससे कि आपको ये लगे कि ये और ज़्यादा इंजॉयफुल हो गया है काम और ज़्यादा आप बेटर तरीके से उस काम को कर पाएंगे। उसमें खुशी तलाश करिए डियर फ्रेंड्स। अब मैं देखती हूँ आपके पर्सन आपको क्या मैसेज बोलना चाहते हैं, क्या है उनका चैनल मैसेज आपके लिए। Thank you divine, thank you universe, please बताइए। Thank you. तो आज येलो येलो कलर के मैसेजेस बहुत आए हैं डियर फ्रेंड्स। हो सकता है कि जुपिटर जो गुरु है वो आपके फेवर में हो गए हों और बहुत जल्द अबंडेंस आ रही हो लाइफ में आपकी, क्योंकि येलो कलर जो है वो गुरु को रिप्रेजेंट करता है, गुरु से कनेक्ट होता है। और ऑलमोस्ट मैसेजेस हैं मैंने सफल किए हैं, लेकिन सारे येलो निकल कर आए हैं। ये एक सिंक्रोनिसिटी हो सकती है आप सबके लिए कि लाइफ में थिंग्स बेटर होने वाली हैं, अच्छा हो रहा है सब कुछ। मैसेज है आपके पर्सन का, प्रेम का अनुभव ही गॉड का प्रमाण है। तो अब ये उनको समझ में आने लगा है कि प्यार किसे कहते हैं। प्यार लस्ट का नाम नहीं है, प्यार एक पवित्र, एक पवित्र अनुभव है, एक पवित्र भाव है। और वो आपके प्रति हो सकता है कि वर्शिप का भाव रखते हो मन में, उनको ऐसा लगता हो कि आप गॉडेस हो या गॉड हो, क्योंकि जहाँ पर सच्चा प्यार होता है वहाँ पर पर्सन के लिए लस्ट नहीं होता है, प्योर लव होता है और उनकी नज़र में वो आपको एक देवी मानते हैं। और हो सकता है कि हमारे व्यूअर्स भी उनको अपना ऐसे ही आराध्य मानते हों या फिर उनके मन में उनके लिए बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट का भाव हो। अगला है don't be perfect one be the right one. तो आपसे कह रहे हैं कि तुम्हें ज़रूरत नहीं है परफेक्ट बनने की, तुम जैसी हो जो हो ठीक हो, बस अच्छी बनी रहो, राइट रहो अपनी जगह पर, कुछ गलत मत करो और ना ही गलत को बर्दाश्त करो। परफेक्ट तो कोई भी नहीं है इस वर्ल्ड में। ये सॉन्ग है डियर फ्रेंड्स, हम बने तुम बने एक दूजे के लिए। तो हो सकता है कि वो सुनते हो, उन्होंने आपको डेडिकेट किया है ये। नेवर टॉक अबाउट ब्रेकअप्स, तो आपसे कह रहे हैं कि हमारे रिश्ते की पॉजिटिविटी के बारे में बोलिए, पॉजिटिविटी के बारे में सोचिए, ब्रेकअप्स के बारे में बात मत करो। हर किसी से मत कहो कि हमारा ब्रेकअप हो गया है, हर किसी से मत कहो कि हम सेपरेशन में हैं, क्योंकि हम जो कह रहे हैं वो हम अट्रैक्ट करते हैं। तो पॉजिटिव बोलिए, अच्छा बोलिए अपने रिश्ते के लिए। तो आपसे कह रहे हैं कि वो जब आपकी सोल उनको टच करती है तो उनको बहुत अच्छा लगता है। हो सकता है कि पहले उनको इतना डीप फीलिंग नहीं हो आपके लिए, लेकिन जैसे जैसे आपके साथ उनका समय गुजरता जा रहा है, उनको ये लगता है कि आप उनके साथ सोल लेवल पर हो, एनर्जी लेवल पर हो, आपकी प्रेजेंस को वो अपने आसपास फील करते हैं। और हो सकता है कि यहाँ पर हमारे जो व्यूअर्स हैं वो भी उनकी प्रेजेंस को अपने आसपास फील करते हों कि वो हर समय आपके साथ हैं, क्योंकि आपकी सोल उनको टच करती है और उनकी सोल आपको। यू आर माई ट्रेज़र, तो आपसे कह रहे हैं कि आप उनका खजाना हो, बेशकीमती खजाना, जिसे वो नहीं चाहेंगे कि कोई देखे भी, क्योंकि हर व्यक्ति अपने खजाने को, अपने धन को छुपा के तिजोरी में रखता है। तो वो चूँकि आपको तिजोरी में नहीं रखेंगे, लेकिन वो ये चाहते हैं कि किसी की भी गंदी निगाह आप पर ना पड़े। मेल फीमेल सबके लिए है ये message. You are a dream come true, तो आपसे कह रहे हैं या कह रही हैं कि आप उनके ड्रीम कम ट्रू हो। हो सकता है कि उन्होंने कभी ख्वाबों में सोचा हो कि मेरा जो पार्टनर होगा उसमें ये खूबी होगी, वो दिखने में ऐसा होगा, ऐसा चलता होगा या ऐसे चलती होगी, ये ये क्वालिटीज़ होंगी उसमें। तो हो सकता है कि वही चीज़ें सब आपके अंदर हैं और जिस तरीके से वो चाहते थे कि वो पर्सन लाइफ में आए, उनको प्यार करे, वही वे, वही तरीका आपका है उनको प्यार करने का। इसीलिए आप उनका ड्रीम कम ट्रू हो, मतलब जो सपना उन्होंने देखा था अपने पार्टनर को लेकर वो आपने पूरा कर दिया है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी रीडिंग। आई होप कि आप सबको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, आप लोगों ने एंजॉय किया हो रीडिंग को। अच्छी लगे तो लाइक करिएगा वीडियो को, और अगर आप पहली बार मेरे वीडियोस देख रहे हैं तो dear friends please subscribe my channel, और अपना कीमती समय देने के लिए, मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for watching.